कल मोहम्मद आमिर ने कहा था कि कोई रीजन ही नहीं है, कोई वजह ही नहीं है, कोई खामी नहीं है, कोई जवाज ही पैदा नहीं होता कि पाकिस्तान ये वर्ल्ड कप ना जीते, कोई ऐसा है ही नहीं। और न्यूजीलैंड ने कहा ठहरो भाई ठहरो, पहले हमसे निपट लो, बाद में बड़ी टीमों से निपट लेना। दस खिलाड़ी नहीं है न्यूजीलैंड की इस टीम में, दस खिलाड़ी जो उनके परमानेंट टी ट्वेंटी खेलते हैं, कप्तान समेत बॉलिंग अटैक समेत नहीं है। उसके बावजूद पाकिस्तान पहले बैटिंग कर रहा है तो मर मर के कर रहा है, और बॉलर्स आपके की बॉलर्स पिट रहे हैं। पाकिस्तान वर्ल्ड कप के अंदर खेलेगा, यही कॉम्बिनेशन के साथ खेलेगा, आप कोई चेंज नहीं करने वाले। मैक्सिमम अब्बास को निकाल के आप आमिर को ले आएंगे, उसके अलावा तो कोई चेंज नहीं है ना। उनका कौन सा ऐसा प्लेयर है जो वर्ल्ड कप में आपको खेलता नजर आएगा न्यूजीलैंड का? चैपमैन चले मान लें आप चैपमैन उनका खेलते हैं, उसके अलावा उनके बॉलिंग अटैक पूरे के अंदर एक, एक सऊदी हैं जो उनके में, उनमें खेलते हैं और वो आपसे नहीं खेले गए। पहले मैच में तीन पे अठारह रन दिए, एक विकेट ली, दूसरे में चार में पच्चीस दिए, दो विकेट ली, वही सिक्स पॉइंट टू फाइव के उन्होंने आज रन दिए हैं, ऑलमोस्ट सिक्स पे उन्होंने कल दिए थे। एक उनके एक लेग स्पिनर, और मैं हमेशा हम उनको मलाई समझते हैं कि यार इनको तो पकड़ ही लेंगे ना हम, मसला ही कोई शुद्धि तो है ना, हम रन कर लेंगे, वो नहीं खेला जा रहा आपसे। और मुझे याद है चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब ने एक बात बड़ी जबरदस्त की थी, उन्होंने कहा था खिलाड़ियों को बुलाया ना सबको, जब फर्स्ट उनका इंटरेक्शन हुआ, उन्होंने कहा यार मैं देख रहा हूँ पीएसएल के अंदर जो भी लंबे छक्के मारता है वो ओवरसीज क्रिकेटर है, आपके छक्के जिसे कहते हैं ना मसा टपदे ने रसा, एक तुसी छक्के क्यों नहीं लंबे मार दे। ये एक कॉमन बंदे का परसेप्शन है, वो क्रिकेटर नहीं है, वो एक कॉमन बंदे का परसेप्शन है। आप इसको समझें ये प्रॉब्लम। मोहम्मद आमिर साहब ने कल जो स्टेटमेंट दी, हमने उस पर व्लॉग किया, और भाई एक पाकिस्तान के मन्ने हुए बॉलर कह रहे हैं कि जनाब गल ही कोई नहीं, ए वर्ल्ड कप तो साडे हाथ च है ना, ए, ए, लेकिन देख लो अगले मैच ही भाई टी ट्वेंटी क्रिकेट है, इसमें एक विकेट एक पार्टनरशिप लगी और काम खत्म। और ये चैपमैन नहीं संभाला जा रहा आफ्टर विराट कोहली सबसे अच्छा एवरेज चैपमैन का है। उन, उनका वैसे स्ट्राइक रेट उठा के देख लें एक सौ तीस बत्तीस का है पाकिस्तान के खिलाफ, वन, इस मैच के अंदर वो वन एटी का खेल रहे हैं, पाकिस्तान के खिलाफ वन सिक्सटी के नियर अबाउट है उसका। मतलब आप, आपको चैपमैन नहीं संभाला जा रहा है यार, खुदा दा वास्ता है यार, ये आपकी World class बॉलिंग है, आपका, आपके मुताबिक हम भी मान लेते हैं, उसके बाद आपसे हो क्या रहा है, ये क्या चल रहा है। और अभी पाकिस्तान ने जो रन किए ना, आपके ऊपर से साइम अयूब ने रन किए, उनको एक चांस मिला, शादाब खान ने रन किए, उनको चांस मिला। और शादाब खान का मेजर जो रोल है, मैं हमेशा कहता हूँ वो बॉलिंग ऑलराउंडर है या बैटिंग ऑलराउंडर है, जो मेन उनका रोल है उनको वो पहले करना है, बाद में आप अगर पकड़े जाते जो कैच उनका सीधा हाथों में ड्रॉप हुआ, मैं मानता हूँ चैपमैन का कैच भी ड्रॉप नसीम शाह ने किया सिक्सटीन के ऊपर, मगर उसके बाद उन्होंने ड्रॉप कैच का फायदा देखें कहां तक लिया। बाद में कीपर का कैच भी ड्रॉप किया उन्होंने उस्मान खान ने, मगर वो हार्ड कैच था। बट कुल मिला के आप इस टीम को एक जीत के ऊपर सर पे सवार कर रहे थे। और खुद आमिर साहब कह रहे थे कि गल ही कोई नहीं, हुण ते वर्ल्ड कप ते साडे हत्थ च बस खेलन जाना असी, देख लो हिसाब किताब। और मैं कहता हूँ बहुत एक डिसअपॉइंटेड शो किया पाकिस्तान ने और ये आप पिंडी में हार रहे हैं, पिंडी में। वैसे भी मेरे ख्याल दो सौ स्कोर होना चाहिए था, कम से कम दो सौ होना चाहिए था। खैर इस टीम के लिए मुझे लगता है कि आप इस रन के ऊपर भी चेज करवा रहे हैं तो सुबहान अल्लाह है, आपको बत्तीस तोपों की सलामी होनी चाहिए आपके इस World class बॉलिंग अटैक के ऊपर। और यकीन माने बहुत दिल दुखा और बड़ा एक गुस्सा आ रहा है कि यार हम ये टीम है जिसके अंदर आपने उन्होंने भी बुला लो, उन्होंने भी बुला लो, इन्हों भी बुला लो। हफीज साहब और बाकी क्रिकेटर कह रहे हैं यार रेस्ट दो, बच्चे आए ने, तुसी अपना एक अद्धा चलो ਵੱਡੇ ਪਾ ਲਓ, ਚਾਰ ਪੰਜ ਵੱਡੇ ਪਾ ਲਓ, ਬਾਕੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬੱਚੇ ਪਾ ਲਓ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, सारे ਵੱਡੇ मेन। कौन सा प्लेयर है आपका? बाबर खेला है, रिजवान खेल रहा है, आपका साइम अयूब खेल रहा है, शाहीन खेल रहा है, नसीम खेल रहा है, सारे खेल रहे हैं, कौन नहीं खेल रहा? और उनका कौन खेल रहा है? उसके बावजूद आप हार रहे हैं। मतलब आप दुनिया हंस रही है आपके ऊपर कि आप ये क्या है, आप कह रहे हैं हम वर्ल्ड कप जीतने जा रहे हैं। अल्लाह करे हम जीते हैं, हम किसी उठे, मगर ये छोटी हार नहीं है, एक बेबी टीम से आप हार रहे हैं और आपकी तैयारी है जो वर्ल्ड कप जीतेंगे और आप अपने सारे मेन प्लेयर को भी, आपने भी बेबी टीम खिलाई होती, हमें ना होता यार ठीक है अब उनकी भी खेल रही है आप। मैंने आपको पहले कहा था कि लोग हंस रहे हैं कि ये बीसी टीम लेवल की टीम है, मगर ये बीच में कर सकती है। उसकी वजह यह है कि इनको हार जीत का फर्क ही नहीं पड़ता न्यूजीलैंड वालों को, वो खेलने आते हैं और वो जिसे कहते हैं ना उनके पास तो हारने को कुछ नहीं है, आपके पास हारने को सब कुछ है और आप इसे एक मैच में ही सब कुछ हार गए हैं। आपके सारी चीजों को ना उन्होंने कनियां चूर चूर के आपके हाथ में पकड़ा दिया कि ये लो पाइन आप ਤੁਹਾਡੀ टीम है ਤੇ ਤੁਸੀਂ World class हो। दोस्तों मुझे लगता है कि इस पर जितना बोलेंगे उतना ही वो खून को जिसे कहते हैं गरमाने वाली बात है और गुस्सा सामने आने वाली बात है। ये एक, एक छोटी हार नहीं है, मैं इसको छोटी हार नहीं कहता। होता है ना खेल में हार जीत खेल का हिस्सा है, ये हार जीत खेल का हिस्सा वाला मसला नहीं है। आप इनसे हारे ये कुत्तों की नहीं बनता। मैं मैं समझता हूँ ये कुत्तों की नहीं बनता कि आप ऐसी टीम के साथ हार जाते हैं और फिर आप एक दिन पहले क्लेम कर रहे हैं गली को नहीं वर्ल्ड कप, अगले दिन तुसी बेबी टीम तो हार जाते हो। बहुत बहुत मायूस कुन परफॉर्मेंस पाकिस्तान की और इस पर फैंस की क्या राय है वो जानना बहुत ज़रूरी है कि आप क्या समझते हैं कि ये हार गली को नहीं या जो कल बात की थी वो गल कोई नहीं। अपनी राय कमेंट के सूरत में जरूर बताएगा। मेरी तरफ से अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।